हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में, जहाँ पर कि आज मैं ब्लॉग लेकर के आई हूँ। मेरे हस्बैंड जी का हो गया ट्रांसफ़र और हम लोग रूम करने वाले हैं खाली और ये मेरी आखिरी रात है जहाँ पर कि मैं सोई हुई हूँ। <laughs> मतलब जिस कमरे में मैं सोई हुई हूँ उस ये मेरा आखिरी रात था। मुझे नींद ही नहीं आ रहा था। मुझे बार बार टेंशन हो रहा था कि अब कहीं और चले जाएँगे, वहाँ कैसे रहेंगे, क्या होगा, कैसे होगा, बहुत टेंशन हो रहा था। मुझे नींद नहीं आ रही थी, बट फिर भी कैसे कैसे करके मैं आँखें बंद की, फिर मैं सो गई। उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग मुझे सारा सामान करना था खाली, क्योंकि हमें जाना था रूम खाली करके और हम लोग कहीं और ही शिफ्ट होने वाले हैं यहाँ से खाली करके।
जिसने कभी प्रभु को देखा नहीं वो।
तो इस घर में मेरा आखिरी वीडियो होगा ये ये वाला व्लॉग मैंने आखिरी शूट कर लिया था कि जाने के पहले चलो एक व्लॉग यहाँ पे मैं शूट कर लेती हूँ। सुबह मैं उठ गई थी तीन बजे, बट पूरा अंधेरा था तो मैं सोची कि तीन बजे से उठ करके मैं क्या करूँ, सारा सामान इधर उधर करूँगी तो सबको सुन के क्या बोलेगा कि तीन बजे से उठ के ही सामान खाली कर रही है। तो फिर मैं फिर पाँच बजे उठी, पाँच बजे भी पूरा अंधेरा था, थोड़ा थोड़ा सूर्य भगवान जी का लालिमा छाया हुआ है आसमान में, आप देख सकते हो।
भेस बताना क्या जाने।
और ये हमारे गाँव का डैम है और जो कि काफ़ी फेमस भी है यहाँ पे।
सूर्य भगवान जी निकलने वाले हैं, लाली छटा आप देख सकते हैं, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये मॉर्निंग के टाइम का है वैसे अभी बज रहा है पाँच
और यहाँ पूरा अंधेरा छाया हुआ है मॉर्निंग के पाँच बजे। फिर मैं अपना बेड ठीक करूँगी, सारा कुछ मुझे निकाल करके, अब तो यहाँ पे सारा कुछ हटाना ही था तो मैं बेड ठीक क्या करूँगी, सबको मोड़ माड़ के रखने वाली हूँ।
और मैं तो उठी हूँ तीन बजे से ही।
बेड को मोड़ूँगी, सबको एक में बाँध दूँगी, सारा सामान खाली करना था तो सब मैं कैसे कैसे करती हूँ वो मैं आज इस वीडियो में शेयर की हूँ आप सभी के साथ। ऐसे मैंने पूरा रूम साफ़ ही कर दिया था। मैंने अकेले पूरा रूम का जितना सामान था, किचन या फिर पूजा वाला रूम या फिर बेडरूम, जितना सामान था मैं अकेले सारा कुछ निकाल करके रखी, सबको पैक करके मैंने अकेले ही सब कुछ रखा। ये नहीं कि कोई किसी ने मेरा हेल्प कर दिया, मेरे हस्बैंड ने भी मेरा हेल्प नहीं किया, सारा कुछ मैं खुद ही अकेले रखी पैक करके। उसके बाद फिर जब खाली करना तो फिर मेरे हस्बैंड आए, फिर आ, मेरी जो गोतनी है उनके बच्चे लोग भी आए थे, फिर मिल करके सबने सामान खाली किया, सब नीचे ले गए। सारा पैकिंग करने का काम मैंने किया था। यहाँ पे बेड के नीचे मैं इसको रखती हूँ क्योंकि मुझे सपने आते थे, मैं डर जाती थी तो मैं इसको रखती थी। लोहा का है ना, जब मैं काली माँ का रूप धारण की थी तो मैं इसको अपने पास ही, मतलब उसी टाइम से ये है मेरे घर में ये था, तो मैं इसको लेकर के आई थी स्पेशली वीडियो बनाने के लिए केवल, लेकिन उसी टाइम से मेरे ही पास है। रखना भी चाहिए सेफ्टी के लिए, कब क्या हो जाए कुछ नहीं, कुछ नहीं है पता किसी को, तो इसलिए अपना सेफ्टी के लिए चलो रखना चाहिए। तलवार और इसको क्या बोलते हैं, गड़ासा बोलते हैं, घर में बोलते हैं ये चीज़, बट रियल में क्या बोलते हैं पता नहीं। तो तलवार तो तलवार भी था मेरे पास, ये भी था, तो तल ये वाला जो था ये मेरे तकिए के नीचे हमेशा रहता था।
और ये तो उठ उठ ही नहीं रहा था मेरे से, इतना भारी था। इसको दो आदमी लोग मिल करके फिर नीचे उतारे थे, अकेले नहीं उठ रहा था, इतना भारी बिस्तर है मेरा, सोच सकते हैं। <laughs> ये गद्दा इतना भारी है। मेरे हस्बैंड और एक और जेंट्स मिल करके और फिर इसको पूरा मोड़े थे। बेड के नीचे ही मैं उसको भी रखती हूँ, पेडिक्योर टूल्स था वो, पेडिक्योर मैनिक्योर टूल्स था। उसके बाद फिर का, ये कंबल सारा पिलो और मच्छरदानी सबको फिर मैं इसमें बाँध करके और फिर रखती हूँ एक में करके। फिर लेदरा ये सब भी बाहर ही छूट गया था, इसी के नीचे था लेदरा, मुझे पता ही नहीं चला, मैं बाँध रही हूँ। फिर मैंने देखा कि लेदरा भी है, चलो उसको भी बांधना ही पड़ेगा मुझे। तो फिर मैं बाद में देखी तो फिर सबको एक में बाँध दी ताकि नीचे ले जाने में सेफ्टी हो, क्योंकि हम लोग सेकंड फ्लोर पर सॉरी फ़र्स्ट फ्लोर पर रहते थे तो ऊपर से नीचे लेकर के जाने में दिक्कत होता, तो सबको बाँध बाँध करके पैक करके हम रखे, अकेले सारा कुछ किए। मच्छरदानी खुल ही नहीं रहा था, फिर मैं बाद में मच्छरदानी को खोली और फिर इसी में डाल दिया, बाँध दिया। उसके बाद फिर किचन में पूरा सामान सब पैक करूँगी। बेडरूम का तो हो गया, बेडरूम में ज़्यादा कुछ था नहीं, बुक्स ये सब थे मेरे हस्बैंड के, क्योंकि जब से यहाँ पे शिफ्ट हुए थे मेरे हस्बैंड का पढ़ाई भी बंद हो चुका था पूरी तरह से, क्योंकि यहाँ पे उनको बहुत ही ज़्यादा काम करना पड़ता था सुबह से ही रात तक, मतलब एनी टाइम वो काम ही करते रहते थे, उनको फुर्सत नहीं मिलता था कि वो मतलब पढ़ाई कर सके। और लास्ट दिन उसके बाद फिर मैं इसको काट दी चक्कू से, उसके बाद चक्कू से काटने के बाद मैं कोलगेट निकाली, उसके बाद फिर मैंने ब्रश किया। आ, सारा कुछ बेड ये सब सब अरेंज। ओस गिरता है ना ठंडा के दिन में तो कुछ भी नज़र नहीं आता है, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा। जब के बाद फिर मैं किचन का सारा सामान अरेंज करती हूँ, सबको पैक करती हूँ। सुबह ही रूम खाली करना है तो इसलिए मैंने खाना भी नहीं बनाया और सुबह रूम भी खाली नहीं हुआ। मेरे हस्बैंड आए थे ग्यारह बजे तक दिन में, तब तक मैं भूखी थी। और यहाँ का मेरा लास्ट व्लॉग है, फिर यहाँ से कहीं और शिफ्ट होंगे, तो मैंने सोचा कि चलो आखिरी वीडियो मैं बना ही दूँ आप सभी के लिए। फिर यहाँ से तो जाना था तो फिर सारा ब्रश ये सब सारा फेस वॉश टॉवल सारा कुछ फिर मैंने रख दिया, क्योंकि लास्ट बार मुंह धो करके फिर कहीं कहीं ऐसा होता है ना कि कहीं जाना हो, ब्रश ये सब किया वहीं रख दिया फिर छूट जाता है, तो फिर मैंने ब्रश ये सब किया और सारा रख दिया पैक करके। जैसे जैसे मैं पैक कर रही थी सब पैक करके थैले में जो सामान मिल रहा था उसी में पैक कर दे रहे थे। बहुत सारा थैला हो गया था।
यहाँ पे किचन का सारा सामान उतार रही हूँ, फिर बारी बारी से डब्बा सारा अलग अलग रखूँगी। सारा सामान मैं डब्बे में ही रखती हूँ, मुझे, मेरा ऐसा आदत नहीं कि कोई कागज़ में रखूँ तो कोई प्लास्टिक में रखूँ, ऐसा मुझे अच्छा नहीं लगता है। किचन रूम है तो किचन रूम थोड़ा अच्छे से डब्बे में सारा सामान ये सब रखते हैं तो थोड़ा ठीक लगता है। तो यहाँ पे सारा डब्बे, डब्बा मैं निकाल रही थी। वैसे तो किचन रूम मैंने कुछ दिन पहले ही साफ़ किया था तो सारा सारा कुछ मेरा साफ़ ही था। सारा डब्बा ये सब सब कुछ साफ़ था, मेरा सारा बर्तन ये सब भी सारा कुछ साफ़ ही था। तो बस इसको मुझे डालना था, नहीं तो गंदा रहता तो फिर मैं साफ़ करती पहले ही और उसके बाद डालती। तो मैं यहाँ पे एक बोरी ली हूँ और उसमें मैं क्योंकि एक एक इस बोरी में तो सारा बर्तन ही डालते डालते ये भर ही गया था मेरा। एक कचरा जितना निकला बॉक्स ये सब खाली करने में देखते हैं, उधर ले जा कर के फिर फेंक दिए थे। बड़ा सा कार्टून में भर दिए थे कचरा सारा और वो बड़ा सा कार्टून दो लोग मिल कर के और दूर फेंक करके आए थे। तो रूम भी मतलब खाली कर रहे हैं तो गंदा करके तो नहीं जाएँगे ना, किसी का भी घर तो घर ही होता है ना। तो हम लोग अच्छे से पूरा साफ़ कर दिए थे। अब फिर जिसको रहना है वो लोग अच्छे से अपना झाड़ू पोछा करके रहेंगे। और जितना हम लोगों से बन पाया हम लोगों ने किया, सारा कचरा हम लोग फेंक के आ गए। तो बहुत सारा डब्बा ये सब निकला था, क्योंकि किचन रूम में तो डब्बा डुब्बी बहुत सारा हो ही जाता है। और करते करते फिर यहाँ किचन रूम सारा खाली उनका हस्बैंड का सारा ऊपर में रखा हुआ था, क्योंकि उनसे उनका पढ़ाई हो नहीं पा रहा था। ऊपर में एक छिपकली भी था, बुक्स के पीछे मैं डर ही गई थी। उसके बाद फिर सारा बुक ये सब उतार करके सारा किताब कॉपी जितना था उसको पोछे, उसके बाद फिर उसको अलग अलग थैले में रखे। बड़ा सा एक थैला था उसमें फिर मैं सारा बुक्स ये सब पोछी, उसके बाद रखी। नहीं तो गंदा ही रख देंगे, फिर जहाँ जाएँगे वहाँ पे गंदा ही रखेंगे, ऐसा अच्छा नहीं ना लगता है। इतना सारा सामान मैंने पैक करके रखा था, जितना ट्रंक में सामान था सबको बाँध बाँध के रखा था, फिर सिलेंडर था, फिर जितना कचरा निकला किचन रूम, बेडरूम और पूजा रूम, हॉल, जितना कचरा निकला सबको निकाले। यहाँ जो कार्टून दिख रहा है उसमें रखेंगे, भले ही जा रहे हैं तो। तो सब झाड़ू ये सब लगा दिए थे और जितना कचरा निकला था सबको फेंक दिए थे। तो यहाँ पे मैं झाड़ू लगा दे रही हूँ। वैसे खाना पीना मैंने कुछ खाया नहीं था और मेरे हस्बैंड गए थे गाड़ी लेने, गाड़ी ले करके फिर सब बारी बारी से सारा रूम साफ़, मतलब सारा सामान भी साफ़ कर रही थी और अरेंज भी कर रही थी सब। और मॉर्निंग में ही मतलब करते करते मेरा दस बज गया था, सब चीज़ करने में ही मेरा दस बज गया था। मेरे हस्बैंड आए थे शायद ग्यारह बजे के लगभग में आए थे, तब तक मैं भूखे ही थी और सारा काम कर रही थी। करते करते तो मेरा हाथ पैर में खून जम गया था। बट कोई नहीं, जो करता है उसी को पता चलता है, जो नहीं करता है उसको सुन के भी थोड़ा ना पता चलेगा।
सारा कचरा हो गया था और कार्टून में भी बहुत सारा कचरा हो गया था तो सब फेंक दिए, हम भी फेंके, मेरे हस्बैंड भी फेंके, सब फेंक दिए। उसके बाद फिर सारा सामान ये सब एडजस्ट किए और फिर यहाँ से गए। यहीं पे तो वो आए हुए थे जहाँ पे हम लोग रहते हैं वहाँ पे तो वो वो बोले कि तुम मायके चली जाओ कुछ दिन, कुछ दिनों के लिए। वो मुझे मायके भेज दिए, सारा सामान ये सब खाली करके और वो चले गए अपने घर को। यहाँ पे नहा धोआ करके रेडी इतना मतलब हड़बड़ी हो गया ना सामान ये सब गाड़ी में लाते लाते इतना मतलब टाइम लग गया था, पापा लोग भी आए हुए थे। मेरे हस्बैंड जी मुझे साथ लेकर के नहीं गए तो फिर मेरे पापा आए थे मुझे लेने के लिए और फिर मेरे पापा मुझे लेकर के चले आए घर पे और मैं हूँ फ़िलहाल घर पे। सारा यहाँ पे रूम खाली करके मैं आ गई घर पे और मेरे हस्बैंड चले गए अपने घर को और वो अपना ड्यूटी भी वहीं से कर रहे हैं और अभी फ़िलहाल मुझे यहाँ पे छोड़ दिया है और यहाँ पे मैं रेडी हो गई थी। नहा धोआ करके सब साफ़ सफ़ाई करने के बाद मैं यहाँ नहा धो करके रेडी हो गई हूँ। और गाड़ी आता उसके बाद का मैं वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि इतना हड़बड़ हड़बड़ इतना सारा काम करने के लिए हो गया ना कि टाइम ही नहीं मिला कि मैं मोबाइल निकाल करके वीडियो भी बनाऊँ। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का व्लॉग होता है यहीं पे समाप्त। ये देखो लास्ट गाड़ी आया था, यहीं तक मैं वीडियो शूट कर पाई थी। Bye bye.